हेलो हेलो दोस्तों, आज है हमारा four day series paratha. This is the queen of all parathas lasooni thecha. ये बनाने में आपको बस 10 मिनट लगेंगे एंड ये है लहसुनी ठेचा, बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक पैन लेंगे, उसमें हम लेंगे जीरा, लहसुन, हरी मिर्ची, इनको अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। मेरे यहाँ पर ड्राई रोस्ट हो गए हैं। मैं एकदम देसी स्टाइल में बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे सिलबट्टे पे इनको अच्छे से पीसूँगी। आप अदरक कूटने में भी पीस सकते हैं। नमक डालकर इसको अच्छे से पीसेंगे। इसको बारीक नहीं पीसना है, दरदरा ही पीसना है। यहाँ पर मेरा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे नींबू। नींबू डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं मेरा पेस्ट कितने अच्छे से बनकर रेडी हुआ है। तो इसको अब हम साइड में ले लेंगे। यहाँ पर हम लेंगे एक लोई, उसको अच्छे से पतला बेलेंगे, एकदम पतला बेलकर बड़ा बेलेंगे। इसके ऊपर हम लगाएंगे घी, इसको अच्छे से फैला लेंगे पूरी लोई पर। यहाँ पर हम डालेंगे लहसुनी ठेचा, इसको भी अच्छे एजेस पर फैला लेंगे। अब इसको पतली पतली लेयर्स में आपको फोल्ड करना है। इसको आप जितना पतला बेलेंगे उतनी ही अच्छी आपकी लाइन बनकर आएंगी। यहाँ पर अब हम इसको अच्छे से फोल्ड करने के बाद सूखा आटा लेकर इसको अच्छे से पतला बेल लेंगे। यहाँ पर मेरा पराठा बेल चुका है। अब हम इसे चार बार बिना घी के सेकेंगे, फिर इस पर हम घी लगाएंगे। दोनों साइड घी लगाकर इसे अच्छे से सेकें। आप देख सकते हैं इसकी कितनी अच्छे से लाइनिंग आई है। प्रेस कर करके इसको सेकें। तो यहाँ पर मेरा पराठा बनकर रेडी हुआ है। यहाँ पर मैंने दो तरह के पराठे बनाए हैं, एक ट्रायंगल शेप में, एक लच्छेदार पराठा। आप इसको रायते सब्जी के साथ सर्व करें। Thanks for watching my video and subscribe ज़रूर करें।